मर्कटासन। मर्कट एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ बंदर यानी मंकी होता है। इस आसन में शरीर की आकृति बंदर की तरह दिखाई देती है, इसीलिए इस आसन को मर्कटासन कहते हैं। अंग्रेजी में इसे MonkeyPose व SpinalTwistposeyoga कहा जाता है। सबसे पहले श्वासन की स्थिति में लेट जाते हैं। इसके बाद दोनों हाथों को कंधे के समानांतर बाहर की तरफ फैलाते हैं और हथेलियों को आसमान की तरफ रखते हैं। अब श्वास भरते हुए दाएं पैर को 90 डिग्री के कोण पर उठाएं। श्वास छोड़ते हुए दाएं पैर को धीरे धीरे बाएं हाथ के नज़दीक जमीन पर टिकाएं या बाएं हाथ से पैर के अंगूठे को पकड़ लें। अब कुछ देर इस स्थिति में रुके रहें, श्वास पूरा खाली रहेगा। गर्दन को दाएं कंधे की तरफ घुमाना, घुमाना होता है। इसके बाद धीरे धीरे वापिस आ जाएंगे और इसी अभ्यासक्रम को दूसरी तरफ से दोहराएंगे। इस आसन को का अभ्यास उच्च रक्तचाप, हृदय रोग, हिरणी-, हर्निया, माइग्रेन एवं गर्भावस्था के समय नहीं करना चाहिए। इस आसन का अभ्यास दोनों घुटनों एवं टखनों को एक साथ मिलाकर भी कर सकते हैं। इस आसन के अभ्यास से सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, स्लिप डिस्क, कमर दर्द एवं साइटिका आदि रोगों में लाभकारी है। जैसा आप सामने देख रहे हैं कि इस आब-, इस आसन का सरलतम अभ्यास दोनों पैरों को मोड़कर दोनों एड़ियों को नज़दीक लाकर भी हम कर सकते हैं, जैसा अभी आपने देखा। कमर, पेट, जांघ एवं नितंब की अतिरिक्त चर्बी है वो भी कम होती है। इस आसन के अभ्यास से रीढ़ की हड्डी मजबूत एवं लचीली बनती है। कब्ज, गैस, अपच आदि पाचन संबंधी विकारों में यह आसन बहुत लाभकारी है। धन्यवाद।